तो हिमाचल प्रदेश ने राउंड वन की रिपोर्टिंग के बाद राउंड टू का seat matrix निकाल दिया है। और हिमाचल प्रदेश से ज़्यादा ये जो ज़रूरी है लर्निंग, वो है बाकी मेरे श्रोताओं के लिए जो भी मेरे चैनल को फॉलो करते हैं या जो हमारे क्लाइंट्स भी हैं। और मैं हमेशा समझाता हूँ, बार बार कहता हूँ, जहाँ पर भी राउंड वन में Free exit होता है इंडिया में, वहाँ पर एडमिशन्स बहुत मजाक में होते हैं, क्योंकि एक जनरल टेंडेंसी है। पर कुछ लोग उसको सीरियसली ले लेते हैं बस, और वही पछताते हैं। एक्चुअली सच्चाई की बात तो ये है। अब क्योंकि ना हिमाचल में बाहर वालों के तो एक ही इंटरेस्ट वाली बात होती है, उनका एकमात्र प्राइवेट मेडिकल कॉलेज, जिसको हम महर्षि मार्कंडेश्वर मेडिकल कॉलेज सोलन बोलते हैं। टोटल इसमें 150 सीट्स हैं। देखिए 117 अभी तक खाली है, पहली बात। और जो दूसरी इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि पूरी 23 सीटें एनआरआई की खाली हैं और पूरी की पूरी 70 सीटें आउटसाइड हिमाचल वालों के लिए भी खाली हैं। Because जो बाकी सीटें होती है ना वो हिमाचल के लिए रिजर्व होती है, जिसमें फीस भी कम लगती है और काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। एक्चुअली अगर बाहर वालों के लिए टोटल पैकेज 95 लाख के आसपास आता है, तो हिमाचल के लिए ये पैंसठ सत्तर के आसपास आता है, because fees में काफ़ी फ़र्क है। तो हिमाचल, अगर आप हिमाचल कोटा के हैं, आपके ढाई सौ तीन सौ नंबर हैं, तो आपको मालूम होता है कि भाई सरकारी मिलना नहीं है। इंडिया में मैं कहीं भी जाऊंगा, नियर बाय में भी जाऊंगा, हरियाणा में, उत्तराखंड में, सॉरी यूपी में, सत्तर तो मेरे लगने ही है। तो ये सब लोग ले लेते हैं इसमें। तो आप समझ रहे हो, इसलिए हर एक की ना एक, मैं हमेशा कहता हूँ हर एक चीज़ का लॉजिक होता है। तो हिमाचल डोमिसाइल का साढ़े तीन सौ मार्क्स वाला किसी भी कैटेगरी का हो, उनको मालूम होता है कि भाई मुझे और क्या मिलेगा। और ऑफ कोर्स अफोर्डेबिलिटी जिसके पास है और जो विदेश में नहीं जाना चाहता, वो जो बीच सेगमेंट होते हैं कि हाँ भाई हम सत्तर पचहत्तर तक खर्च कर सकते हैं। अब सत्तर पचहत्तर के पैकेज में भाई इंडिया में आपके चार सौ नंबर है तो कर्नाटका तो मिलने वाला है नहीं, जहाँ पर आपका काम पचपन में हो जाता है, या केरला। इसके अलावा आप कहीं पर भी जाओगे आपको सत्तर पचहत्तर तो खर्च करना ही है। तो उससे अच्छा है कि भाई अपना हिमाचल ले लो। लेकिन जो हिमाचल के बाहर वाले हैं उनके पास ऑप्शंस होती हैं, उन्हें कोई हिमाचल से ऐसा प्रेम नहीं है, तो उनके लिए पूरा उत्तर प्रदेश भी है, पूरा हरियाणा भी है और बाकी सारी ऑप्शंस हैं। तो सबने भरा, हमें याद है कट ऑफ शायद थ्री सेवेंटी अब पता नहीं चार सौ, मुझे ध्यान नहीं। तो मेरे भी क्लाइंट से फ़ोन आ रहा है, अरे सर आपने तो कहा था कि टू फिफ्टी पे, टू सेवेंटी पे पक्का मिल जाएगा, राउंड टू में मिल जाएगा, और राउंड मॉपअप में तो आपने कहा था कि दो सौ में भी मैं दिलवा दूंगा, तो ये क्या हो रहा है? तो देखिए बस यही मैं दिखाने के लिए उनको भी, <laughs> क्योंकि एक एक को समझाना मुश्किल हो जाता है, कि तकरीबन सारी सीटें भी तो बची हुई हैं। ये जो seat matrix होता है ना, सत्तर के सत्तर मैनेजमेंट सीटें बची हुई हैं। और मैं अगर ध्यान से देखूंगा तो मतलब MMU Solan में शायद सत्तर सीटें ही हैं जो टोटल, अ, सीट्स अवेलेबल होती हैं आउटसाइड के लिए। एन आर आई और एन आर आई तो ये सारी खाली हैं और ये सारी एन आर आई की सीटें राउंड थ्री में जाके कन्वर्ट होती हैं नॉर्मल सीट में। लेकिन जब फर्स्ट राउंड की अलॉटमेंट आई थी तो कट ऑफ इतनी जब ऊपर गई थी इसी कॉलेज की, है ना, MMU Solan की। तो वही देखिए सारा खेल Free exit का होता है। और ये सिर्फ हिमाचल के लिए नहीं, तो बड़ी लर्निंग आप सबके लिए ये है कि जो इस भी स्टेट की आप काउंसलिंग कर रहे हैं, फिलहाल हरियाणा में काउंसलिंग रुकी हुई है, लेकिन वही कट ऑफ्स जो वहाँ का सबसे लोवेस्ट प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है वो भी साढ़े तीन सौ के ऊपर था। फिर अपना उत्तराखंड के सब सारे मतलब तीन सौ के ऊपर रहे हैं। तो ऐसा अंधेर गर्दी नहीं है, ढंग से हम काउंसलिंग करें, प्लानिंग से काउंसलिंग करें तो टू फिफ्टी पे भी आपको, टू ट्वेंटी मार्क्स पे भी आपको कम बजट की सीट्स मिल जाती हैं। आपको one point three, one point four खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, डीम्ड को पकड़ने की ज़रूरत नहीं है, या ऊपर से पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, वो N R I conversion, N R I के नकली पेपर बनवाने की ज़रूरत नहीं है, सीट मिलती है। बट बार बार मैं अपने हर वीडियो, हर एक मैसेज जो मेरे क्लाइंट्स को जाता है, पेशेंस पेशेंस पेशेंस। आप ये मान के चलिए अदर देन यूपी जिसका रिजल्ट अभी आना है, बिकॉज यूपी में राउंड वन Free exit नहीं है, तो उसमें बंदे के दो लाख रुपए खराब होते हैं, तो वो लोग सोच समझ के चॉइस फिलिंग करते हैं। यूपी के अलावा पूरी इंडिया का राउंड वन जिसे कहते हैं ना टाइम पास है। तो असली काउंसलिंग तो अब शुरू हुई है जब राउंड टू डीम्ड का स्टार्ट हुआ है। तो आपको ये मानना चाहिए कि काउंसलिंग शुरू हुए तो भाई हो गए, हमें तो ये लगता था कि पच्चीस दिन हो गए, पर आप ये सोचो काउंसलिंग आज से शुरू हो रही है सात नवंबर से, ठीक है ना। तो अगर आप ये माइंडसेट अपना रखेंगे ना तो आप शांति से बैठेंगे और शांति से पेशेंस के साथ आप बैठ के वेट करेंगे अपनी ऑप्शंस की। और यही शायद आपके काउंसलर कंसल्टेंट का भी काम होना चाहिए कि आपको वही धैर्य दे, आपको वही कॉन्फिडेंस दे। Okay, so best wishes, best of luck. हमारे साथ कोई अगर जुड़ना चाहे तो nine six four three three six two three two zero पे कॉल कीजिए एंड आप हमारे क्लाइंट बन सकते हैं। आपका दिन शुभ हो, नमस्कार।